नमस्कार, स्वागत है आपका SPN9NEWS में। मैं हूं आपके साथ श्रुति। मध्यप्रदेश उपचुनाव 2020 के लिए बीजेपी की ओर से जारी की गई स्टार प्रचारकों की सूची को लेकर कांग्रेस लगातार jyotiradityaScindia और बीजेपी पर तंज कस रही है। सिंधिया का नाम सूची में 10वें नंबर पर रखे जाने को लेकर कांग्रेस के कुछ नेता इसे इज्जत और बेइज्जती से जोड़ रहे हैं, तो कुछ सिंधिया के टाइगर वाले बयान से जोड़कर हमला कर रहे हैं। पूर्व मंत्री एवं कांग्रेस के प्रदेश उपाध्यक्ष बालेंद्र शुक्ल ने ट्वीट कर कहा कि हम बीजेपी से नाराज हैं, उन्होंने हमारे महाराज और टाइगर को लोमड़ी बना दिया। हमारे भतीजे को एक नंबर नहीं तो कम से कम दूसरे तीसरे नंबर पर स्टार प्रचारक होना चाहिए था। फिर शुक्ल ने लिखा, हम बीजेपी से खुश हैं कि उन्होंने हमारे टाइगर को तीसरे नंबर पर नहीं रखा। बालेंद्र शुक्ल jyotiradityaScindia को भतीजा कहकर भी संबोधित करते हैं। भारतीय जनता पार्टी यानी कि बीजेपी ने बुधवार को उपचुनावों के लिए 30 स्टार प्रचारकों की सूची जारी की थी। इसमें पहले नंबर पर प्रदेश अध्यक्ष वीडी शर्मा, दूसरे नंबर पर मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान को स्थान मिला है, जबकि सांसद jyotiradityaScindia को 10वें नंबर पर रखा गया है। सूची जारी होने के बाद से ही सिंधिया के स्थान को लेकर कांग्रेस सिंधिया और बीजेपी पर तंज कस रही है। बालेंद्र शुक्ल से पहले बुधवार को कांग्रेस के प्रदेश प्रवक्ता एवं ग्वालियर चंबल संभाग के मीडिया प्रभारी के के मिश्रा ने ट्वीट कर कहा कि कांग्रेस में रहकर प्रदेश के चुनाव अभियान प्रचार प्रभारी बीजेपी के स्टार प्रचारकों में हुए 10 नंबरे, वक्त की बलिहारी। बता दें कि मध्यप्रदेश में जल्द ही उपचुनाव होने हैं, इसे लेकर सभी पार्टियां चुनाव की तैयारियों में लगी हुई है। आरोप प्रत्यारोप का दौर जारी है। वहीं बता दें कि jyotiradityaScindia 22 विधायकों के साथ कांग्रेस छोड़ बीजेपी में शामिल हो गए थे, जिस वजह से मध्यप्रदेश में कमलनाथ की सरकार यानी कि कांग्रेस की सरकार गिर गई और एक बार फिर से मध्यप्रदेश में बीजेपी की सरकार यानी कि शिवराज की सरकार ने सत्ता में वापसी की है। ऐसे में जल्द ही उपचुनाव होने हैं। बता दें कि सबसे बड़ी चुनौती jyotiradityaScindia के सामने है, जिनकी वजह से मध्यप्रदेश में कमलनाथ की सरकार गिरी है। ग्वालियर चंबल अंचल को लेकर भी jyotiradityaScindia के सामने बड़ी चुनौती है। अब देखना होगा कि jyotiradityaScindia इस चुनौती का सामना किस तरह से करते हैं। जिस तरह से अगर बात की जाए मध्यप्रदेश में चुनावी प्रचार की, तो कहीं ना कहीं सिंधिया जिस तरह से शिवराज सिंह चौहान यानी कि सीएम शिवराज सिंह चौहान के साथ में नहीं दिखाई दे रहे हैं, इसे लेकर भी चर्चाएं हो रही हैं कि jyotiradityaScindia में नाराजगी है, जिसे लेकर मंत्री इमरती देवी ने कहा है कि कोई नाराजगी नहीं है।
इस जानकारी पर आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में कमेंट कर जरूर बताएं। बाकी तमाम जानकारी के लिए बने रहिए हमारे साथ। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।